हरियों, सद्गुर्व सिख्या ए्मरुस्थल जे जल जियां अन भूंदो मिथ्या भ्रम जानी हरक शोख खा रहित्थी सदाईं परंशांत पड्में स्थित रहन था हरक शोख ते रहि अधीता तिन जग तत पचाता A fully realized person is not elated even if he gets immeasurable wealth. At the same time, even if he has to face unsurmountable difficulties, he does not grieve because he has understood that wealth and difficulties are not real but are like the non-existent miraj water which appear in the desert. With this understanding, he always remains in a state of equanimity. Those who remain out of bounds of elation and grief have realized the essence of this world and of the truth. पून ज्यानवान पुरुष को संसारिक सुख संपदाओं के मिलने पर न तो खुशी होती है न वह विपत्तियों का पहाड गिर जाने पर शोख करता है क्योंकि वह तो इन संपदाओं और आपदाओं को गंधर्व नगर एवंग मरुस्थल के चल के समान जो वास्तों में है ही नहीं मिथ्या और ध्रम जानकर हर शोख से रहित होकर हमेशा परम शांती में रहता है हर शोख से जो अतीथ है उसे ने जगत उसी ने जगत और तव दोनों को जाना है वो ये स्वामी दर्मदास साहिब कीजे, स्वामी अतलराम साहिब कीजे, स्वामी पेसुराम साहिब कीजे, एक छोटा सा नांस्मेंट है, विच लिए लास्ट ने बड़ा प्रॉब्लम किया था, अशोग गुर्मानी जी, जो सीमा दीली के हस्बंड है, प्रॉब्लम के लिए दर्बार की तरफ से हमारा क्लेक्टिव कार्दास, में ही गेट वैल सून, इंफाट इस रिकवरें एंडू परॉब्लम के और उनके परिवार में सुख, शान्ती, समृद्धी और मॉस्ट अच्छी सेहत को, थांक यू, गद्धी जी, आशोग जी, सीमा जी, जो बहुत सेवा करती हैं तरफ देवार में, मुझे नच्टी मूट पर तरह हाटी ना। कैनल तरफ अच्टी सेवार में... आष करता हौ सेहनी मॉस्टी सेवार में... गभ草 स्वरतों है...